भारत में पाकिस्तान, मयामार, भुटान, बंगलादे जैसे देशों से आने वाले इनलीगल इमिग्रेंट्स की बढ़ती वीड एक बढ़ी प्रॉबलम है। लेकिन हैरानी की बात ये है कि भारत की लगबग 7,25,000 लोग इनलीगल इमिग्रेंट्स करूप में अमेरिका में रह रहे हैं। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग अमेरिका में नंबर ओफ इनलीगल इमिग्रेंट्स के मामले में भारत तीसरे नंबर पर है। सवाल है कि इतनी बड़ी संख्या में इंडियन इमिग्रेंट से इंडिकल तरीके से अमेरिका कैसे पहुँचे क्या डंकी प्रोसेस और कुछ स्टेट्स पर नजब डालेंगे जो बताते हैं कि प्रॉब्लम कितनी सीरियस है उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो आपको एक सेकेंड लगेगा लेकिन हमारी बहुत हैल्प होगी आगे बढ़ते हैं इस डंकी रूट है डंकी प्रोसेस आप ऐसे समझें जब लोगों को अलग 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 देशों से रुकते रुकाते इंडिकल तरीके से दूसरे देशों में भेजा जाता है उसे डंकी रूट कहते हैं ये एक पंजाबी टर्म है जिसका मतलब है कि कूद कर, फांद कर, फुदक कर एक जगह से दूसरे जगह जाना फॉरण जाने की इच्छा, डिजायर करीब-करीब हर भारती की होती है इस्पेशली वेस्टर्न कर्टीज लाइक अमेरिका, कैनेडा, यूके अपनी लग्जरी लाइफ, बड़ी-बड़ी बिलिडिंगे और उपरचुनिटी से भारतीयों को अट्रैक्ट करते हैं दरसल, better jobs, opportunities and higher earning की चाहत इन देशों में जाने की सबसे बड़ी वज़ा है लेकिन देशों में rules and laws काफी strict होते हैं और उसकी वज़ा है काफी कम इंडियन्स वहां legal तरीके से जा पाते हैं वज़ा है US विज़ा का waiting time जो लगपक 500 तिनों का है मतलब एक साल से भी ज़्यादा का waiting list है यही वज़ा है इंडिया में agents लाखोर पे लेके उनसे उन्हें illegal तरीके से भेजते हैं क्योंकि legally agents Indians को नहीं भेज सकते हैं वो illegal तरीके से लोगों को भेजते हैं जिसे donkey route या donkey flight के नम से जाना जाता है क्या आपको पता है जब ये illegally तरीके से enter होने से पकड़े जाते हैं और case court में जाता है तो वहां क्या बोलते हैं कि हमें भारत में डड़ लगता है और ये अपनी मर्जी से नहीं बोलते हैं इनको पहले इनकी agents बता देते हैं कि अगर पकड़े जाओ तो ये ही कहना क्योंकि लगबख सब ही देशों में जब कोई illegal immigrants पकड़े जाते हैं तो उनका reason 99% time यही होता है कि हमें dead लगता है हमें वहां मारा जा रहा है जिसकी वज़े से उस देश की image तो खराब होती है साथ पर वहां के tourism पर भी काफी फर्क देखने को मिलता है अब आपको stats बताते हैं ध्यान से सुनेगा ad तक अमेरिका में इन निकल तरीके से गुसने वाले करीब 97,000 भारतियों को गिरफतार किया गया था लगबग 1,000,000 इंडियन्स और ये data 2022 से सितंबर 2023 तक का है According to US Customs and Border Protection, data गिरफतार किये गए 96,917 भारतियों में से 30,010 भारती US Canada border पर पकड़े गए वही 41,770 भारती ये US Mexico border पर क्रॉसिंग करते से में गिरफतार हुए और पकड़े जाने पर वही सेम कारण जो मैंने आपको भी थोर दिर पहले बताया था भारत में हमें ड़ लगता है अमेरिका में इलिगली गुसने में भारती तीसरे नमबर पर है अमेरिकान ड्रीम के चकर में लाइफ को रिस्क में डाल रहे है रिस्क क्यों बोल रहा हूँ वो इसलिए क्योंकि पिसले सान 21 जनवारी को अमेरिका से 30 मील पहले कैनेडा में एक गुजराती फैमिली के चार लोगों की डेड बॉडी बर्फ में दभी मिली थी ये परिवार इनलीगल तरीकी से अमेरिका में एंटर होना चाहता था पर हैवी स्टोफोल की वज़े से ठड लगने की वज़े से देथ हो गए और भी एक्जाम्पल है लास्ट येर जोनवे अमेरिकी बॉर्डर पर पेट्रोलिंग टीम ने डूती हुई बोर्ट से छे भारतियों को बचाया था एक एजेंट्स का ग्रूप भी पकड़ा गया था जो इंडिगल तरीकी से अमेरिका में एंटर कराते थे और वो हर बंदे से 25 लाग से 55 लाग रुपे लेते थे आप एक सेकेंड सोची अगर आप पर 50 लाग हो तो आप इंडिया वो उस 50 लाग से कित्रा कर बना सकते लेकिन कुछ लोग फॉरेंट्स के चक्कर में एजेंट्स कैलो या स्कैमर्स इनको पैसे दे देते हैं अच्छा जो पकड़े जाते हैं उनके साथ दो चीज़े होती है फर्स्ट या तो डायरेट्ट टिपोर्ट किया जाता है जिस देश से वो वापस आए है सेकेंड उनको जेल में डाल की उनसे जबरदस्ती जेलों में काम कराया जाता है अमेरिका की जेलों में 20,000 से ज़ादा भारती इलिकली लॉउज है इन जेलों में अंडोकुमेंटिट केदियों से जबरन मजदूरी करवाय जाती है इसके जर ये जेल मोटी कमाई करती है लेकिन इन्हें ना के बरावर पैसा दिया जाता है मजदूरी करने से मना करने वाले कैदियों को अंदेरी कोटरी में डाल दिया जाता है अमेरिका में प्राइविट कमपरी जेल जलाती है इन जेलों में जितने ज़्यादा कैदियों को सरकार सो उतना ज़्यादा होगा जेलों को 80% काम इंड में रहने वाले कैदियों से करवाय जाता है इसमें cleaning, repair work, washing clothes काम है इसके लावा भार की कंपनियां भी जेलों को table, chairs पर भी समान बनाने का content देती है एक Indian पंजाबी ने पताया कि मैं कैलिफोर्निया की जेल में एक साल तक बंग था ये मिलने किसी बुरे सपने जैसा था वहा हमें पगड़ी और कड़ा पैनना भी allowed नहीं था जो लोग wedge खाना खाते थे उन्हें भी ज़र्जस्ती non wedge खाना पड़ रहा था border crossing और infiltration के मामले में कैदियों को एक साल के अंदर ही जमानत मिल जाती है लेकिन कई कैदियों के पास वकील हायर करने के पैसे भी नहीं होते है इसलिए उन्हें मजबूरी में जेल में ही रहना पड़ता है 2022 में अमेरिका में गिरफतार हुए 60,000 में से 40,000 भाट्तियों को जमानत मिल गए लेकिन 20,000 अभी भी जेलों में बंद है तो दोस्तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आपको दूसरे देश में सैटल होना है तो होई है उसमें कोई बुरा ही नहीं है लीगल डॉकुमेंट्स के साथ चाहे जितना टाइम लग जाए यह एजिंस वेजिंस के चक्रों में बना पड़े लाइफ खराब हो जाती है वीडियो पसंद आयाओ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो शेर कर दो धन्यवाद हरनवाद